अस्सलाम वालेकुम and welcome to explore and more vlogs. आज जो है हम लोक मेला लोक वर्सा में एक्सप्लोर करने वाले हैं पंजाब पवेलियन और आपको दिखाएंगे यहाँ का कल्चर। और सबसे पहले जो है मेरी जो नज़र पड़ी वो इस बहुत ही प्यारी सी शॉप पे पड़ी जिसमें जो है हर चीज़ जो है वो ब्लू कलर की थी और इन्होंने बहुत ही अच्छा जो है कलर चूज़ किया हुआ था जो कि देखने में ना बहुत ही अट्रैक्टिव लग रहा था। और इधर जितने भी चीज़ें थी, जितना भी इन्होंने आर्ट बनाया हुआ था वो सब डिफरेंट था, लेकिन कलर जो था, जो थीम थी वो सिर्फ एक थी। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि इनकी जो डिटेलिंग होती है, जो इतनी छोटी छोटी चीज़ों पर ये लोग डिटेल्स देते हैं अपने आर्ट के अंदर, वो और कहीं नहीं होता, सिर्फ पाकिस्तान में होता है। इसके बाद मैं आपको दिखाऊं पंजाबियों का फेवरेट पान। और इस शॉप के ओनर से इंटरव्यू लेने के बाद मुझे पता चला कि ये 20 साल से ये काम कर रहे हैं और इन्होंने जो है वो अपने हाथों से बहुत बहुत बड़ी पर्सनालिटीज़ को भी पान बना के खिलाया है। इसके बाद मैं आपको ये दिखाऊं कि यहाँ पे जो है वो शकरकंदी बना रहे थे और यहाँ पे जो है वो मिक्स फ्रूट चाट जिसे कहते हैं और mix fruit juice, milk shake और बहुत सारी जो है यहाँ पे इन्होंने फ्रूट्स की वैरायटीज़ रखी हुई थी और बहुत ही मज़े का इन्होंने जो है वो चाट बनाया था। और इसके बाद मुझे जो है वो रैंडमली एक ग्रुप ने कहा कि आप क्या मेरी पिक्चर बना सकती हैं? तो मैंने कहा why not, sure मैं आपकी पिक्चर बना देती हूँ। और यहाँ पे उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या आप व्लॉगर हैं? तो मैंने कहा जी हाँ, मैं व्लॉगिंग करती हूँ। फिर इन्होंने मुझसे मेरे चैनल का नाम पूछा, फिर मैंने उन्हें अपने चैनल का नाम बताया और उन्होंने मेरे सामने जो है वो सब्सक्राइब किया और उन्होंने कहा कि मुझे भी अपनी वीडियोस में डालेगा। मैंने कहा why not, sure मैं डालूँगी। इसके बाद अब मैं आपको यहाँ पे दिखाऊँ तो ये आ, बहुत ही प्यारी प्यारी वैरायटीज़ का इन्होंने जो है आ, काम किया हुआ है यहाँ पे। और ये जो है बेसिकली लाहौर से बिलोंग करते हैं। तो इन्होंने जब मुझे बताया तो उन्होंने कहा कि ये हम ख़ुद अपने घर में बनाते हैं और यहाँ पे जो है हर साल आके लोक मेला लोक वर्सा में डिस्प्ले करते हैं अपना सामान। अच्छा जी, तो हम नेक्स्ट स्टॉल पे चलते हैं और यहाँ पे इन्होंने जो है वो वुड के छोटे-छोटे पीसेस थे जिसको जो है इन्होंने बहुत ही खूबसूरती से रखा हुआ था। और ये कह रहे थे कि हम आपके नाम को जो है वो चावल के दाने के ऊपर लिख कर आपको जो है वो की चेन, नेकलेस या फिर अगर आप चाहते हैं तो हम आपको ब्रेसलेट भी बना के दे देते हैं। तो मैंने कहा ठीक है, आप ये जो है अपने कस्टमर के लिए बनाएं और मैं जो हूँ वो आपकी रिकॉर्डिंग करती हूँ। तो ये यहाँ पे जो है चावल के दाने के ऊपर बेसिकली आपका जो नाम होता है वो लिखते हैं।
हम लिखते हैं आर्टिफिशियल, अभी आर्टिस्ट।
अच्छा,
अभी दो मिनट में आपको रेडी करके देंगे।
मैम ये टू फिफ्टी डिफरेंट प्राइसेस है।
टू फिफ्टी का एक। ये चावल के दाने पे आप नाम लिखते हैं?
क्वालिटी पे डिपेंड करते जी जी नाम लिखते हैं। अभी हैंडमेड आपको रेडी करके देंगे।
हैंडमेड अभी, ठीक।
जी अभी आपके सामने।
अच्छा जी, और नेक्स्ट स्टॉल पे आप जैसे देख सकते हैं कि लकड़ी से इन्होंने जो है बहुत ही प्यारे प्यारे छोटे छोटे जो हैं वो आर्ट बनाए हुए हैं, जो कि आप अपने घर में एज अ शो पीस रख सकते हैं। आगे आप देख सकते हैं रिंग्स हैं, पेंसिल्स हैं, की चेन्स हैं, जो कि सिर्फ और सिर्फ वुड से बनी हुई हैं। और इसके बाद अब मैं आपको दिखाऊं कि यहाँ पे फिर जो है वो ट्रेडिशनल पुराने ज़माने में जिस तरह से काम किया जाता था वो प्रमोट किया जा रहा है। और खद्दर के ऊपर जो है बता रहे थे कि आठ से नौ घंटे में एक सूट जो है वो तैयार किया जाता है। मतलब आप देख सकते हैं कि कितनी मेहनत से ये जो है वो काम करते हैं। और साथ-साथ ये भी बता रहे थे कि ये जो धागा है इसका, ये वो फैसलाबाद से लेकर आते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इतनी बड़े जो ट्रेडिशनल तरीके से ये लोग काम करते हैं, इतनी मेहनत से, और बहुत ही ज़्यादा इन लोगों को प्रमोट करना चाहिए। और लोक मेला LokVirsa ने इन लोगों को बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी दी है कि ये लोग अपना जो काम है वो यहाँ पे लोगों तक पहुँचा सकते हैं और दिखा सकते हैं कि आज भी कितनी मेहनत मज़दूरी से पाकिस्तान में जो है वो लोग काम करते हैं। और ये लोग चाहते हैं कि हम जो है वो इनके काम को सराहें और अप्रिशिएट करें। तो जनाब इस आर्ट को देख के तो आप पहचान ही गए होंगे कि इसे कहते हैं ट्रक आर्ट, जो कि बहुत ही मशहूर है पाकिस्तान में। और पाकिस्तानी जो इतने टैलेंटेड हैं वो डिफरेंट डिफरेंट वर्क आर्ट करते हैं डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों पे। और आप ये देख सकते हैं कि कुशन्स पे, बैग्स पे, इवन के ये जो की चेन्स होती हैं इनके ऊपर, और बहुत सारे फ़ोटो फ्रेम्स इन्होंने बनाए हुए थे। मुझे तो देख के बहुत ही अच्छा लग रहा था कि इन्होंने बहुत ही मेहनत से ये ट्रक आर्ट बनाए हुए हैं डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों पे। आ, आप ये देख सकते हैं मैट्स हैं और ये लंच बॉक्सेस हैं। और ये देख लें आप कि यहाँ पे जो है वो डिफरेंट डिफरेंट जो ज्वेलरी बॉक्सेस होते हैं, टिश्यू पेपर बॉक्सेस होते हैं, और जो नमक या चीनी रखने के कटोरे होते हैं वो भी इन्होंने बहुत ही प्यारे डेकोरेट किए हुए हैं ट्रक आर्ट से। और ये वाली शॉप जो है बहुत ही कलरफुल थी और मुझे बहुत ही अच्छी लगी। और इसका आप नाम देख सकते हैं सियाल ट्रक आर्ट। और इन्होंने जो है वो फेसबुक, इंस्टा, यूट्यूब हर किसी का लिंक दिया हुआ था, तो आप भी जाएं और आपको कोई भी चीज़ इनसे बाय करनी है या फिर बनवानी है तो आप बनवा सकते हैं।
तो इसके बाद कहानी यहाँ पे ख़त्म नहीं होती। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो की चेन मैंने अपने हाथ में पकड़े हुए हैं, ये भी इन्होंने जो है वो वुड के बनाए हुए हैं। ये आप देख सकते हैं इन्होंने अपना नंबर भी दिया हुआ है, बू अली वुड आर्ट्स। और यहाँ पे आप जो है वो कांटेक्ट करें, कोई भी चीज़ आपको बनवानी हो, कोई भी आपको क्रिएटिविटी करवानी हो तो आप यहाँ पे करवा सकते हैं। तो जनाब इसके बाद अब आपको लेके चलते हैं नेक्स्ट स्टॉल पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने कितना प्यारा जो है वो वर्क आर्ट किया हुआ है। अपने हैंड मेड्स इन्होंने डिफरेंट डिफरेंट जो है वैरायटीज़ रखी हुई हैं। यहाँ पे आपको दिखाएं कि इन्होंने जो है लैला मजनू का पपेट बनाया हुआ है, हीर रांझा का भी, और आगे जो है वो different different culture, different different सूबे के इन्होंने यहाँ पे गुड्डे गुड़ियाँ बनाए हुए हैं। कितने प्यारी प्यारी यहाँ पे डॉल्स हैं, आप देख सकते हैं।
ये आप सब खुद बनाती हैं?
बलोची, सिंधी, पंजाबी, हर सूबे को रिप्रेजेंट करने वाले यहाँ पे इन्होंने डॉल्स बनाए हुए हैं और रेगुलर बच्चों के यूज़ करने वाले भी डॉल्स यहाँ पे इन्होंने बनाए हुए हैं।
ये कितना टाइम लगता है आपको एक बनाने में? इसको आपकी ज़ुबान में क्या कहते हैं? ये गुड़िया ही कहते हैं। और ये हीर रांझा है। ये भी आपने खुद बनाया है सारे?
यहाँ पे जितने भी शॉप ओनर्स थे उन सब से बात करने के बाद यही लग रहा था कि इन लोगों ने बहुत ही मेहनत से पूरा साल लगा के काम किया है और अब ये चाहते हैं कि इनके काम को जो है वो आगे प्रमोट किया जाए, लोगों तक पहुंचाया जाए, लोग इनको पसंद करें और अपॉर्चुनिटीज़ इनके लिए पाकिस्तान में लाई जाएं।
जिसकी
बहुत बड़ी मिसाल ये वाली स्टॉल थी और इस स्टॉल को देख के तो मैं बहुत ही हैरान थी कि ये जो काम है इन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ़ पेपर से किया हुआ था और मैं ख़ुद इतना हैरान परेशान थी कि ऐसा कैसे हो सकता है। तो इन्होंने कहा कि ये जो जितने भी हमने घोड़े बनाए हुए हैं ये सब जो है हमारे घर में जितने भी लोग हैं वो सब बैठ के सिर्फ़ और सिर्फ़ ये घोड़े बनाते हैं और लग बिल्कुल भी नहीं रहा था कि ये हैंडमेड हैं, क्योंकि आजकल जो लोग हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ़ टेक्नोलॉजी को जो है पहचानते हैं, जानते हैं। ऐसे कामों से उनका कोई वास्ता नहीं होता और उनको बिल्कुल नज़र नहीं आता कि पहले के ज़माने के लोग जो हैं वो कितनी मेहनत से काम करते थे। आप ये देख सकते हैं जो इन्होंने बर्ड्स बनाई हुई हैं, यहाँ पे हैंग की हुई हैं, ये सारी जो है इन्होंने हाथ से ख़ुद अपने अपने हाथों से बनाई हुई हैं और बहुत ही प्यारी लग रही थी। तो जनाब नेक्स्ट स्टॉल पे चलते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइंस और डिफरेंट डिफरेंट आर्ट की यहाँ पे जो है कलरफुल चाबियाँ रखी हुई हैं।
बनाने में कितना टाइम लगता है?
दो दिन तो लग जाते
दो दिन लगते हैं। अच्छा, वो जो उससे उससे बनाते हैं उसे क्या कहते हैं?
खजूर का पत्ता बोल।
खजूर का पत्ता, उसको आप रंग करते हैं?
रंग।
अच्छा।
तो आप देख सकते हैं व्यूवर्स के इन्होंने अभी बताया कि एक छाबी बनाने में इनको दो दिन लगते हैं और वो जो खजूर का पत्ता होता है उसके ऊपर ये रंग करते हैं और रंग करने के बाद ये जो है डिफरेंट डिफरेंट आर्ट अपने हाथों से बनाते हैं। माशाल्लाह कितने प्यारे प्यारे इन्होंने यहाँ पे डिज़ाइंस बनाए हुए हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि ये जो है वो हाथ से बने हुए, ऐसा लग रहा है कि ये मशीन से बनाए हुए हैं, लेकिन ये इनकी दिन रात की मेहनत होती है। जैसे कि दूसरी मिसाल मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं कि ये जो स्टॉल था यहाँ पे ये सारे जो हैं आंटी बता रही थी कि मेरी बेटी ने बनाए हैं और ये बहुत ही प्यारा था। इन्होंने बहुत ही अच्छे से वेल मैनर तरीके से जो है वो डिस्प्ले करके बाकायदा तौर पे फ़ोटो फ्रेम में करके इन्होंने यहाँ पे अपने आर्ट को डिस्प्ले किया हुआ था। और यहाँ पे इन्होंने अपना इंस्टाग्राम और अपना नंबर भी दिया हुआ है, तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप इस शॉप पे देखें तो यहाँ पे भी जो है वो पंजाबी ड्रेसेस थी, बहुत ही प्यारी प्यारी, और कुछ जो है इन्होंने डिफरेंट डिफरेंट शॉल्स भी लगाई हुई थी और घर में डेकोरेशन का सामान भी इन्होंने लगाया हुआ था। और इस शॉप का नाम था फैशन स्टार बुटीक। यहाँ पे इनका जो है वो फलक बुटीक से के नाम से जो है यहाँ पे इंस्टा, फेसबुक और यूट्यूब भी है, तो आप जाके विज़िट कर सकते हैं। तो व्यूवर्स यहाँ पे ये वीडियोस बनाने का, एक्सप्लोर करने का सिर्फ़ और सिर्फ एक ही मकसद है कि आप यहाँ पे पाकिस्तानियों को देखें कि कितना इनके अंदर टैलेंट मौजूद है और कितना यहाँ पे जो है वो आर्ट है, क्राफ्ट है, हैंडमेड जो वैरायटीज़ हैं बहुत सारी यहाँ पे आपको मिल सकती हैं। तो जनाब पंजाब आएँ और आपको जो है वो कुआँ ना दिखे, ऐसा तो हो नहीं सकता। जैसे कि पुराने ज़माने में और अभी भी जो है गाँव में बहुत सारे कुएं मौजूद हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन्होंने एक मॉडल बनाया हुआ है जिसमें कुआं है और कुएं से जो है आप पानी निकाल सकते हैं। और इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ ये पंजाबी म्यूज़िक।
ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਜੀ ਇੱਕ ਨਾਤ ਛੋਟੀ ਜੀ ਪਲੀਜ਼। ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ ਪੱਥਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਜ਼ੀ ਕੀੜੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ, ਪੱਥਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਜ਼ੀ ਕੀੜੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ, ਕੱਲਾ ਹੋ ਕੇ ਵੇਖੋ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਨੂੰ ਖੁਆਂਦਾ।
ਕੱਲਾ ਹੋ ਕੇ ਵੇਖੋ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਨੂੰ ਖੁਆਉਂਦਾ ਏ। ਤਕੜਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਏ ਤੇ ਮਾੜਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਏ। ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਮੰਗੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਏ।
आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए आप जो है वो बेल आइकन को प्रेस करें। जब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।